हेलो बच्चों, कैसे हो बच्चों? आई होप आप लोग बहुत अच्छा होंगे, आप लोग घर पे बहुत बढ़िया होंगे और अच्छी तरीके से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। बच्चों, प्रीवियस वीडियो लेक्चर में जैसे कि आप लोगों को इन्फॉर्म होगा, हमने क्लास 9th प्रॉपर चालू कर दिया है और आपको हमने Number System के बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड किया था। अभी भी जो बच्चे हमसे जुड़े नहीं हैं या जो बच्चे हमसे जुड़ पा रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर करें, अपने क्लासमेट तक इसको शेयर करें, ताकि उनको इस समय घर बैठे स्टडी मटेरियल प्रोवाइड हो सके। एक बच्चों, जब भी आप कोई वीडियो लेक्चर देखते हो, किसी भी क्लास का कोई भी चैप्टर वगैरह जो भी देखते हो, तो उस वीडियो लेक्चर के नीचे आप अपना नाम और अपने स्कूल का नाम जरूर लिखें, ताकि हमें पता चल सके, इन्फॉर्म हो सके कि कितने बच्चे हमसे कनेक्ट हो पा रहे हैं या जुड़ पा रहे हैं, जिससे हम भी अप्रिशिएट हों और आपके लिए कुछ अच्छा से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराएं। ठीक है बच्चों। बच्चों प्रीवियस वीडियो लेक्चर में यदि आपको पता होगा, हमने natural numbers, whole numbers, integers, positive integers, negative integers and zero के बारे में काफ़ी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कलेक्ट की थी हमने। आज हम उससे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, तो मैं आपका टीचर praveenkumarjha, आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल kumar praveen jha पे आप लोगों का वेलकम। और आज हम Number System में आ, कुछ और चीज़ों को हम जानेंगे आ, जो प्रीवियस वीडियो लेक्चर में हमारी रह गई थी, तो उसको कंटिन्यू करते हैं। तो पहले आज का वीडियो लेक्चर देखने से पहले आप प्रीवियस वीडियो लेक्चर देखना ना भूलें, ठीक है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट Number System में होते हैं ना, नंबर्स को टू टाइप्स में बांटा गया है। मैं आपको देखिएगा, नंबर को, जो नंबर है हमारा बेसिकली ध्यान रखिएगा, जो नंबर है ना हमारा, उसको टू टाइप में बांटा, डिवाइड किया गया है। एक तो रियल नंबर, ठीक है, एक होता है आपका इमेजिनरी नंबर, ठीक है, एक रियल नंबर, एक इमेजिनरी नंबर, ठीक है, रियल नंबर और आपका दूसरा होता है इमेजिनरी नंबर, ठीक है। स्टूडेंट्स हम रियल नंबर के बारे में भी जानेंगे, इमेजिनरी नंबर के बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे। अब देखिए रियल नंबर क्या होते हैं, ऐसे नंबर, ऐसे नंबर जिनको हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर सके। नंबर लाइन बना के दिखाया था हमने प्रीवियस वीडियो लेक्चर में, और भी उसके बारे में हम जो एक्सरसाइज प्रॉपर चालू करेंगे तो उसमें देखेंगे नंबर लाइन पर कैसे नंबरों को रिप्रेजेंट करते हैं। अभी हम समझते हैं ऐसा number line, sorry number line पर ऐसे नंबर जिनको हम रिप्रेजेंट कर सके, जो भी नंबर नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट किए जा सके वो आपका रियल नंबर कहलाता है। देखिए ये कोई हमने बनाया है। किसी ने पूछा कि सर आप टू को रियल नंबर पर रिप्रेजेंट करिए, तो हम क्या करेंगे, ये जीरो, ये वन और ये टू, इस तरीके से ये टू हमारा ये आ गया, टू को हमने रियल नंबर पर रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है। हमें मान लो किसी ने कहा कि माइनस टू को रियल नंबर पर रिप्रेजेंट करिए, तो हम आसानी से माइनस वन और माइनस टू रिप्रेजेंट कर दिया। किसी ने बोला हमें जीरो पॉइंट फाइव को real number, sorry number line पर रिप्रेजेंट करिए, तो वन टू इसका हाफ हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, तो ये आपका जीरो पॉइंट फाइव हो गया, ये हमने नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर दिया। यानी ऐसे नंबर ऐसे सभी नंबर जिनको हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर सके वो आपका रियल नंबर कहलाता है, ठीक है ना। कैसे भी एक बात और, natural number, whole number, integers में डेसिमल नंबर नहीं आते, यानी पॉइंटों वाली संख्याएं नहीं आती, लेकिन रियल नंबर में पॉइंट वाली संख्याएं भी आ सकती है। ओके, मेरी बात समझे, पॉइंटों वाली भी डिजिट आ सकते हैं। तो ये हुआ रियल नंबर, यानी those numbers are represent by number line are called real number, ठीक है। इसको हम किससे डिनोट करते हैं? आर से। किससे स्टूडेंट? आर से डिनोट करते हैं। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आएगा, सर इमेजिनरी नंबर क्या होते हैं? तो पहले रियल नंबर के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है आप यहाँ भी पढ़ रहे हो, नेक्स्ट ईयर क्लास 10th में आपका फर्स्ट चैप्टर आएगा रियल नंबर, आप वहाँ भी इसके बारे में डिटेल से पढ़ोगे। इमेजिनरी नंबर ये आपका हायर क्लासेस में जब जाओगे क्लास 11th में तब आपको जानने को मिलेगा, फिर भी मैं बेसिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा देता हूँ। इमेजिनरी नंबर वो होते हैं जिनको हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, ठीक है, शो नहीं कर सकते, वो आपका इमेजिनरी नंबर कहलाएगा। आइए इमेजिनरी नंबर, जैसे आपसे किसी ने बोला, मेरी बात सुनिएगा, इमेजिनरी नंबर कैसे टाइप में होते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर एक आया कि रूट फोर को, आ, रियल नंबर, रूट फोर को नंबर लाइन पर क्या रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो रूट फोर की स्क्वायर रूट क्या होता है, टू। क्लास एट तक हम लोग स्क्वायर रूट निकालना सीख जाते हैं। रूट फोर का स्क्वायर रूट को क्या होता है, टू होता है, टू को आप रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। रूट फाइव को, को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करिए, आपके को सर रूट फाइव का स्क्वायर रूट तो होता नहीं है, खैर उस चीज़ को भी हम यहाँ पर सीखेंगे, एक्सरसाइज जैसी 1.2 आएगी तो वहाँ पर हम रूट फाइव को भी नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना हम आपको सिखाएंगे। लेकिन फिलहाल रूट फाइव भी एक rational number है और रियल नंबर है, इसको हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। लेकिन इमेजिनरी नंबर क्या होता है, अब इस तरीके से यदि क्वेश्चन लिखा हुआ जाए, इसको हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। रूट के अंदर माइनस जब लगा हुआ आ जाए, ये भी चीज़ें डिटेल से आएगी कि रूट के अंदर माइनस कब आता है, ठीक है, ये सब सब हम डिटेल समझेंगे। लेकिन अभी फिलहाल के लिए आपको याद रखना है, रूट के अंदर नोट, अगर माइनस रूट फाइव हो जाए, माइनस रूट फोर हो जाए तो ये रियल नंबर है, माइनस बाहर की तरफ है। लेकिन अगर रूट के अंदर ये रूट माइनस फोर, ये रूट माइनस सिक्स, ये सब हमारे इमेजिनरी नंबर हैं और इनको हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, यानी ये एग्जिस्ट नहीं करती है, नंबर लाइन पर एग्जिस्ट नहीं करती है, और जो एग्जिस्ट नहीं करती वो इमेजिनेशन नंबर, इमेजिनरी नंबर होता है, ठीक है, और इसको हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे नंबर जिनको नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट ना कर सकें वो आपका इमेजिनरी नंबर, और जिनको हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर दें वो आपको क्या कहलाते हैं, रियल नंबर। दैट्स ओके, ठीक है स्टूडेंट्स। आइए तो इसकी डेफिनेशन भी हम प्रोवाइड कराएंगे आपको, आपको, अ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जब देखिएगा तो वहाँ पर आपको सभी नंबर्स की डेफिनेशन मिल जाएगी, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अब हम पढ़ेंगे रियल नंबर के बारे में। और रियल नंबर क्या होता है, आ, ये तो हमने आपको बता दिया, लेकिन रियल नंबर भी टू टाइप्स के होते हैं, वो भी हमारे लिए जानना जरूरी है। क्या होते हैं देखिए, रियल नंबर्स, रियल नंबर्स को हम दो भागों में बांटता है, जैसे कि हालांकि इन चीज़ों को आपने सुन भी रखा होगा, rational number, ठीक है, और अगला होता है irrational number. ठीक है, एक होता है rational number, एक होता है आपका irrational number. हम दोनों ही चीज़ों को कवर करेंगे यहाँ पर। रियल नंबर टू टाइप्स के होते हैं, rational number और irrational number. ठीक है, rational number क्या होते हैं, इरेशनल क्या होते हैं, ये हालांकि आप लोग क्लास 8th वगैरह में जान चुके होंगे, फिर भी हम यहाँ पर रिवीजन के तौर पर पढ़ेंगे और पूरा डिटेल से सभी चीज़ों को कवर करते हुए हम लोग चलेंगे। Rational number क्या होते हैं, ऐसे नंबर जिनको हम those number are P, जिनको हम पी अपॉन क्यू फॉर्म में लिख सकें। ठीक है सर, क्या होगा सर, पी अपॉन क्यू क्या है यहाँ पर, यहाँ पर P and Q are integers. Integers समझे, जो माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट तक जाता है। ठीक है, जहाँ पी और क्यू क्या है, integers हो। ओके, नेक्स्ट और क्या कंडीशन है, क्यू की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखना, क्यू की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। और इसके अलावा एक कंडीशन सबसे देखो कि जनरली हमें स्कूलों में, हमें टीचर्स में, कोचिंग इंस्टीट्यूट में इतना ही बताया जाता है, लेकिन इसके अलावा भी एक और कंडीशन है, पी और क्यू का एच सी एफ या, या तो पी और क्यू को प्राइम हो, को प्राइम, या पी और क्यू का पी और क्यू आर एच सी एफ 1, यानी कोई भी कॉमन नहीं होना चाहिए, उनका एच सी एफ 1 आना चाहिए या को प्राइम होना चाहिए, यानी उनमें कोई कॉमन नहीं आना चाहिए। तीनों ही चीज़ों को हम समझेंगे आखिरकार ये क्या होते हैं। आइए, rational number P upon Q मतलब मैंने लिखा वन अपॉन टू, मैंने लिखा थ्री अपॉन फोर, मैंने लिखा सेवन अपॉन फाइव, मैंने लिखा टू, मैंने लिखा वन, मैंने लिखा टू पॉइंट फाइव, मैंने लिखा फोर पॉइंट सिक्स। समझे, मैंने ये सब चीज़ें लिखी। अब जित ये भी पी अपॉन क्यू फॉर्म में पी और क्यू, ये ऊपर और नीचे दोनों इंटीजर नंबर है, तो ये आपका rational number कहलाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, 3 और 4, 3 भी इंटीजर, 4 भी इंटीजर, ये हमारा rational number है। सेवन अपॉन फाइव ये भी हमारा rational, P upon Q form में है, ऊपर नीचे दोनों न्यूमरेटर डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर दोनों दिया गया है। और आपके सर 2 1 2.5 4.6 का क्या खेल है, अगर बताइए नीचे कुछ नहीं है तो 1 लगा सकते हैं क्या हम लोग? सर आप लगा सकते हो, तो ये भी हमारा rational number. नीचे कुछ नहीं है तो 1 लगा सकते हैं, ये भी हमारा rational number. अब देखिए इन दोनों के बीच विचार करते हैं हम लोग, सर पॉइंट हटाएंगे, आपको पता है एक जीरो नीचे आ जाएगी, ठीक है। लेकिन हमने एक चीज़ लिखा है इसमें कि P और Q का एच सी एफ 1 आना चाहिए या कोप्राइम, उनमें कोई भी कॉमन नहीं आना चाहिए। इसमें कॉमन आ रहा है, 2 कॉमन आ रहा है, आप ध्यान से देखिए आ रहा है कि नहीं आ रहा है 2 कॉमन, क्योंकि टू की टेबल से कट रहा है, तो ये आपका आएगा टू की टेबल से जब कटेगा टू थ्री फाइव, यानी ट्वेंटी थ्री अपॉन फाइव। क्या आया student? Twenty three upon five. क्या आया? ट्वेंटी थ्री अपॉन फाइव। ठीक है, तो मतलब अब ये हमारा rational number बन चुका है। आइए अगला है आपका 2.5। अब 2.5 को समझिए, पॉइंट हटेगा, जीरो आएगी, इसमें भी 5 कॉमन आ रहा है, 5 की टेबल से रिमूव होगा, फाइव, फाइव ट्वेंटी फाइव, फाइव टू यानी आपका फाइनल आंसर जो आया फाइव अपॉन टू, और ये भी हमारा rational number है। आप लोग सर ये क्यू नॉट इक्वल जीरो क्या है, यानी क्यू का मान जीरो नहीं होना चाहिए, ये भी कहानी सुनिए, यहाँ तक समझ गए। जो पी अपॉन क्यू फॉर्म में हो वो हमारा rational number है। जैसे रूट मैंने फोर लिखा है, इसकी वैल्यू क्या होती है टू, तो ये भी हमारा rational number है, ठीक है ना। रूट फाइव, चलो इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो इस तरीके से ये हमारे rational number हुए। अब आप बात करते हैं कि क्यू की वैल्यू जीरो, यानी जैसे मैंने लिखा फोर अपॉन जीरो, तो ये हमारा rational number नहीं है, क्योंकि इस बात को जानते हैं कि जीरो का किसी में डिवाइड देते हैं, जीरो का किसी में डिवाइड देते हैं तो अनडिफाइन आता है, इन्फिनिटी नहीं बोलना है, अनडिफाइंड। समझिए, मैंने लिखा फोर अपॉन जीरो, ठीक है, मैंने लिखा फोर अपॉन जीरो, तो आप जीरो का किसी में डिवाइड दोगे तो हम आंसर एक्यूरेट नहीं, कोई एक बोलेगा, कोई फोर बोलेगा, कोई थ्री बोलेगा, आंसर कंफर्म नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में जैसे मान लो किसी ने आंसर बोला one, four upon zero divide दिया, मान लो किसी ने बोला सर आंसर टू भी आ सकता है, एक ने बोला सर आंसर फोर अपॉन जीरो में दोगे तो थ्री आएगा। अब हम कैसे जस्टिफाई करें, तो आपको यदि पता होगा कि हम, मैं इसको इरेज कर दूं, ठीक है, आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके राइट भी कर सकते हो। हाँ तो बच्चों सुनिएगा, हम लोग हम लोग पूरा कंटेंट डिलीवर कर रहे हैं आप लोगों तक, ताकि आप लोग अच्छा समझ पाओ, ठीक है। अब आप लोगों को पता होगा जैसे ट्वेल्व में फोर का डिवाइड देना हो तो हम क्या कितनी बार जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, हमें अपना आंसर क्रॉस करना है, क्रॉस चेक करना है, तो फोर में थ्री को मल्टीप्लाई करिए, क्या आएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व और ट्वेल्व बराबर हो गए, ये समझे। फोर को इधर ले जाइए तो ये दोनों क्या हो गए, इक्वल हो गए ना। इस तरीके हम अपना आंसर चेक कर सकते हैं। टेन अपॉन फाइव लिखा है, क्या आएगा डिवाइड देने पे टू, हमें चेक करना है, तो कैसे करेंगे, फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा टेन, टू इंटू फाइव, ये भी क्या आ जाएगा टेन, दोनों बराबर है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर भी चेक करते हैं, हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो वन से मल्टीप्लाई होकर जीरो हो जाएगा, तो फोर बराबर जीरो, क्या ये बराबर है? नहीं। किसी ने बोला सर टू आंसर है, मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो क्या आ गया जीरो, फोर क्या जीरो के बराबर है? नहीं सर। ऐसे ही इसमें फोर जीरो के बराबर है? नहीं सर। तो इस सिचुएशन में अनडिफाइंड सिचुएशन आ रही, कोई प्रॉपर डिफिनेशन डिफाइन नहीं आ रही जो सबके द्वारा, तो ये आंसर तो सबका आएगा, मैं सॉल्व करूंगा तो आप मेरा भी आएगा, आप सॉल्व करोगे तो आपका भी आएगा, कोई और बच्चा इसको सॉल्व करेगा तो उसका भी यही आंसर आएगा। अब वो कोई गलत करता है वो अलग बात है, लेकिन हमारा आंसर यही आएगा। तो ये डिफाइन है, सबके द्वारा डिफाइन की गई है, लेकिन ये क्या है, अनडिफाइन है। तो ऐसी सिचुएशन में फोर अपॉन जीरो का जब डिवाइड देंगे तो अनडिफाइंड आएगा। क्या आएगा, अनडिफाइंड, ठीक है। क्या आएगा स्टूडेंट्स, अनडिफाइंड आएगा, इसको डिफाइन नहीं किया कर सकते, इसीलिए क्यू का मान कभी भी हमें जीरो नहीं लेना है, ठीक है, ओके। और ये एक सिचुएशन और, इसको राइट करना है तो आप लोग राइट करिए वीडियो को पॉज करके। एक सिचुएशन और देखिए आप लोग, ये तो बोला मैं जीरो यदि नीचे आ जाए, अगर ऐसा कंडीशन हो जीरो यदि ऊपर आ जाए, अब पूछेगा सर, कोई बच्चा पूछ ले कि सर जीरो क्या है, जीरो क्या rational number है, तो मैं बोलूंगा है, क्योंकि मैंने यहां पर क्यू के लिए मना किया जीरो नहीं लेना, पी के लिए मना नहीं किया है, तो जीरो अपॉन वन अपॉन में वन आ सकता है, ये हमारा rational number है। क्या होगा सर, कैसे, मतलब जीरो में किसी का डिवाइड देते तो क्या आता है, जीरो। क्रॉस चेक करिए, वन को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, जीरो, तो जीरो बराबर जीरो डिफाइन है, तो ये हमारा rational number है। तो जीरो क्या है, एक rational number है, ओके, ठीक है। अब आपकी अगली बात हुई irrational number क्या होते हैं, जो पी अपॉन क्यू फॉर्म में ना हो वो हमारे irrational number कहलाते हैं। अब आपके मन में आएगा सर हमें इस चीज़ का पता कैसे चलेगा कि कौन सा इरेशनल है या नहीं है। मेरी बात पहले इसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। rational number जो पी अपॉन क्यू फॉर्म में हो वो हमारे rational number, पी और क्यू का एच सी एफ वन ही आना चाहिए। यदि आपके पास ऐसे लिखा गया कि ट्वेल्व अपॉन फोर, तो ये rational number नहीं है, पहले इसका एच सी एफ वन आना चाहिए, तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा, थ्री अपॉन वन। अब ये rational number बन चुका है। इरेशनल क्या होते हैं, जो पी अपॉन क्यू फॉर्म में ना आए, जिसको हम नहीं ला सके, वो हमारा irrational number कहलाता है। आया कि ठीक है, बहुत सारे एग्जांपल्स मैंने काफ़ी दे दी कि 4.5 ये भी हमारा rational number है, हम इसको ला सकते हैं rational number की फॉर्म में। जिसको rational number की फॉर्म में ना लाए वो आपका irrational number कहलाएगा। और भी अच्छी तरीके से समझने के लिए हम नेक्स्ट कंसेप्ट पर जाते हैं, इससे आपको irrational number भी समझ में आ जाएगा। एक बच्चों और मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि रेशनल इरेशनल में जैसे आ गया रूट फोर, अब इसका स्क्वायर रूट हो सकता है टू, तो ये हमारा rational number है। रूट थर्टी सिक्स इसका स्क्वायर रूट सिक्स है, तो ये हमारा rational number है। आया आपके पास लिखा आ जाए सर रूट ट्वेंटी फाइव क्या है, रेशनल है या नहीं है, ये रेशनल है इरेशनल है, तो आप बता सकते हो रूट ट्वेंटी फाइव हमारा रेशनल है। इरेशनल क्या होता है, हालांकि 1.2 में हम डिटेल से पढ़ेंगे फिर भी बता देता हूँ। रूट टू आ गया, इसका स्क्वायर रूट नहीं होता है। रूट सिक्स आ गया, रूट टेन आ गया, इसका स्क्वायर रूट नहीं होता है प्रॉपर स्क्वायर रूट, तो ये हमारा irrational number आएगा, ठीक है। हालांकि क्लास 10th में हम इस चीज़ को प्रूफ ही करेंगे रूट टू कैसे इरेशनल है। अभी हमें मालूम चला जिसका square root perfect square root नहीं हो पाता है वो आपका इरेशनल की कैटेगरी में आ जाएगा। ओके, चलो हम आगे कंसेप्ट पे आते हैं। अब अगला जो कंसेप्ट है डेसिमल नंबर। डेसिमल नंबर भी आप लोगों ने सुन रखा होगा, एक नंबर का और टाइप है डेसिमल नंबर, उसको भी हम जानते हैं। डेसिमल नंबर क्या होते हैं, स्टूडेंट्स आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? आप, आप कमेंट बॉक्स में और लिख के बताया करिए कि हमें आपको लोगों को इतना समझ में आ रहा है, जिससे हम लोग, अ, सम, कुछ कमी हो तो आप लोग वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हो। डेसिमल नंबर क्या होता है? डेसिमल नंबर को भी तीन भागों में, अ, बेसिकली बांटा गया है। मैं थ्री टाइप्स में कर रहा हूँ मैं इसको, और डिटेल्स भी अभी पढ़ेंगे। पहला होता है टर्मिनेटिंग। स्टूडेंट्स जो पहला होता है टर्मिनेटिंग, एक मिनट, टर्मिनेटिंग, ठीक है, नंबर टर्मिनेटिंग। अगला होता है नॉन टर्मिनेटिंग बट रिकरिंग। ला एक होता है नॉन टर्मिनेटिंग, रिपीटिंग भी लिख सकते हैं हम यहाँ, यहाँ पर कई बार कई बुकों में रिपीटिंग भी लिखा हुआ आता है। Non terminating but not non recurring, non recurring या नॉट रिपीटिंग, कुछ भी, ठीक है। अब आपके सामने क्वेश्चन समस्या है, सर ये सब चीज़ें आपने क्या लिखा दिया? तो स्टूडेंट्स हालांकि हम लोग एग्जाम्पल्स को देखते हैं लेकिन आप लोगों ने कभी गौर नहीं किया होगा। कई बार आपसे डिवाइड देने के लिए किसी ने बोला कि सर यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, देखिएगा ध्यान से, कि 18 में 4 का डिवाइड दीजिए, आप क्या करोगे, 4 4 जा 16, क्या आया 2, आगे डिवाइड देना है हमें, एक जीरो लेंगे तो यहाँ पॉइंट आएगा, 5 टाइम्स जाएगा, डिवाइड कंप्लीट जा चुका है, हालांकि पॉइंटों में गया, डेसिमल में गया, लेकिन कंप्लीट गया। पॉइंट के बाद डेसिमल के बाद टर्मिनेट हो गया, डिवाइड कंप्लीट गया इसका। ऐसा नहीं कि डिवाइड कहीं जाके नहीं जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता है। कई बार होता है ना, हम डिवाइड देते हुए बढ़ता ही जाता है, टर्मिनेट हो गया। जैसे आपको गया, किसी ने बोला 22 में 6 का डिवाइड दो, देखते हैं जाता है नहीं जाता, सिक्स थ्री जा एट्टी, सिक्स थ्री जा एटीन, फोर जीरो, एक जीरो लिया, सिक्स थ्री जा थर्टी सिक्स, फोर जीरो, ठीक है। क्या देख रहे हो सर, बार बार एक ही चीज़ रिपीट हो रही है, क्यों कर रहे हो आप आगे? आप ऐसे कहो सर बार बार क्या करोगे, यहाँ पे 6 आएगा, यहाँ पे 6 आएगा, 6 आएगा, ठीक है ना। ये भी एक कंडीशन होती है, होती है नहीं होती है? तो ये वाली जो कंडीशन है, अब मैं अब बताता हूँ तीनों के बारे में। जब पॉइंट के बाद कोई नंबर टर्मिनेट हो जाए, एक फिक्स डिजिट तक सीमित रह जाए, तो वो आपका जैसे 4.5, 6.25, ये सब टर्मिनेट है, टर्मिनेटिंग नंबर होते हैं। नॉन टर्मिनेटिंग यानी पॉइंट के बाद एक सेट हमारा बार बार रिपीट होए। कैसे? कई बार आपने डिवाइड दिया होगा, जैसे अभी एक लाइव भी हम देख रहे हैं three point six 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 repeat हो रहा है, जैसे three point three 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 three, क्योंकि टेन में आप एक डिवाइड दीजिएगा टेन में थ्री का, तो hundred percent three point three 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 repeat होगा, या four point six two six two six two ये एक सेट रिपीट हो रहा है, हो रहा है नहीं हो रहा? ये है नॉन टर्मिनेटिंग बट रिकरिंग या रिपीटिंग, कोई सेट आपका रिपीट हो रहा है। आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, three, three point six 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 से इसको आप लिख सकते हो थ्री पॉइंट सिक्स, इसके ऊपर मैंने बार लगा दिया, इसका मतलब है ये वाला सेट रिपीट हो रहा है, सिक्स रिपीट हो रहा है। जैसे फोर पॉइंट सिक्स टू है तो फोर पॉइंट सिक्स टू जो सेट, ये, ये सेट पूरा एक रिपीट हो रहा है, तो मैंने इसके ऊपर बार ये साइन लगाया, इसको बोलते हैं बार, बार लगा दिया है। तो ये नॉन टर्मिनेटिंग बट रिकरिंग है। सर ये क्या है? Non terminating but not recurring. Not recurring क्या होता है? जैसे कोई सेट ही रिपीट नहीं हो, जैसे four point zero one zero zero one zero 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 one, अब देखिए क्या कोई सेट प्रॉपर रिपीट हो रहा है, या three point six two nine four five eight four five eight seven four, क्या कोई डिवाइड जाता ही जा रहा है, खत्म ही नहीं हो रहा डिवाइड, समझ रहे हो ना मेरी बात? तो ये है मतलब कोई प्रॉपर सेट नहीं बन रहा। आप देखिए कोई सेट बन रहा है प्रॉपर, कुछ भी डिजिट आता जा रहा है पॉइंट के बाद, डेसिमल के बाद, तो ये है non terminating but non recurring, ठीक है, रिपीट कोई सेट नहीं हो रहा है। ओके, एक बार समझिएगा, डेसिमल टर्मिनेटिंग जो पॉइंट डेसिमल के बाद एक रिप-, एक फिक्स्ड डिजिट तक रिपीट हो, रिपीट ना हो, मतलब एक टर्मिनेट हो जाए, डिवाइड कंप्लीट चला जाए, जिसका एक सेट रिपीट हो, जिसमें कोई भी सेट रिपीट ना हो पॉइंट के बाद, डेसिमल के बाद, ये हुए आपके non terminating but not recurring. एक इन्फॉर्मेशन और समझिए इसमें। अब इसमें कहीं छांटने को बोल दिया जाए कि आप बताइए क्या ये rational number है टर्मिनेटिंग नंबर, तो आप बता सकते हो कि सर हाँ ये टर्मिनेटिंग जो है ये rational number है, क्योंकि हम क्या करेंगे सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फाइव आया है, पॉइंट हटाएंगे जीरो आ जाएगा, फिर इसको हम सिंप्लीफिकेशन कर लेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये आपका रेशनल होता है। तो टर्मिनेटिंग क्या होते हैं? रेशनल। लिख लीजिएगा, टर्मिनेटिंग क्या होते हैं? Rational. Non terminating but recurring, sir आप इसमें क्या करोगे, आपके मन से पॉइंट के बाद तो बहुत डिजिट रिपीट हो रही है, जैसे आपका डिवाइड आया three point six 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 six, अब पॉइंट के बाद कितने डिजिट है, हम क्या कितनी जीरो लगाएं, हमें कोई, हमें खुद को ही नहीं पता कितनी जीरो लगानी है, क्योंकि प्रॉपर तो एक सेट रिपीट नहीं, प्रॉपर तो एक मतलब फिक्स डिजिट तो है नहीं। तो इस कंडीशन में आप क्या करें, तो हम बार लगा देते हैं। तो स्टूडेंट्स ये भी एक rational number है जिसको हम एक्सरसाइज वन पॉइंट टू में करना सीखेंगे। इस नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग को हम rational number में कन्वर्ट करना भी सीखेंगे टाइम आने पे। अभी तो हम समझते हैं नॉन टर्मिनेटिंग, अ, रिकरिंग जो होता है rational number होता है, ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल्स भी हम समझेंगे, हम इसको कन्वर्ट करना भी पी अपॉन क्यू फॉर्म में कन्वर्ट करना सीखेंगे वन पॉइंट टू में। बट ये जो अगला स्टेप है ये rational number नहीं है, क्योंकि इसमें कोई भी पर्टिकुलर सेट रिपीट नहीं हो रहा है। तो ये जो हमें है ना हमारा, वो हमारा irrational number कहलाएगा।
ओके, एक बार समझिएगा, टर्मिनेटिंग रेशनल होते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिकरिंग भी रेशनल होते हैं, लेकिन non terminating but non recurring ये irrational number होते हैं। ओके, कंसेप्ट क्लियर हुआ? सभी को नोट करते जाइएगा, जैसे जैसे मैं बोलता जा रहा हूँ, वीडियो को रिवाइज रिवाइंड करके, वीडियो को पोज करके जैसे आपका बैठे, लेकिन नोट जरूर करें अपनी लैंग्वेज में। एक तो लैंग्वेज खूब बनाए, टीचर पे डिपेंड ना रहे। हालांकि मैं लैंग्वेज इस चीज़ को प्रोवाइड करा दूंगा, इस वीडियो के या प्रीवियस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देखिएगा, आपको वहाँ पर लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा पीडीएफ फॉर्मेट में। इसके अलावा यदि आप लोगों के पास अभी बुक नहीं है तो बुक की भी लिंक मैं प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट, तो ये आपका हुआ डेसिमल नंबर, जिसके बारे में मैंने आपको बताया terminating, non terminating but recurring. ठीक है, एक और क्या ठीक है इतना इन्फॉर्मेशन, और भी हम कुछ बताएं, एक चीज़ और बताता हूँ। पाई के बारे में आपने सुना है? पाई ऐसा साइन देखा हो क्लास 8th में, हम जब आ, बेलन का फॉर्मूला, बेल वॉल्यूम का आ, क्या कहते हैं सिलेंडर का वॉल्यूम निकालते हैं, पाई आर स्क्वायर एच, पाई, ऐसा साइन आपने देखा होगा। इसकी वैल्यू जो हमने निकालते हैं ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, याद आया कुछ? पाई की वैल्यू क्या होती है? Twenty two upon seven. अब आपसे किसी ने पूछा, मेरी बात सुनिएगा, आपसे किसी ने पूछा क्या ये पाई जो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन है, क्या ये rational number है? बताइए आप, क्या ये rational number है? तो आपको sir twenty two upon seven P upon Q form में आया, डेफिनेट rational number है। नहीं, यही आज तक सभी मैथमेटिशियन के सामने एक सबसे बड़ी चुनौती बनी हुई है पाई के बारे में। क्या पाई जो है ना, हालांकि इसके बारे में किसी एक वीडियो लेक्चर में आपको डिटेल से बताऊंगा पाई क्या है, सब कुछ बताऊंगा इसके बारे में। पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन सेवन हम किसी भी सॉल्व छोटे मोटे कैलकुलेशन को सॉल्व करने के लिए करते हैं, लेकिन जब प्रैक्टिकली लेवल पर जाए, साइंटिफिक लेवल पर जाए, तो ये वैल्यू गलत है, रॉन्ग है। तो एक्चुअली में जब इसका पर्टिकुलर वैल्यू थ्री पॉइंट फोर्टीन और भी मतलब ट्रिलियन नंबर्स, मतलब पॉइंट के बाद ट्रिलियन, ट्रिलियन, ट्रिलियन समझे, मिलियंस के बाद ट्रिलियन आता है, इतने नंबर्स डिवाइड, इतनी नंबर्स आ चुके हैं, लेकिन अभी तक इसका डिवाइड कंप्लीट हुआ नहीं, डिवाइड जाता ही जा रहा है, जाता ही जा रहा है, जाता ही जा रहा है, जाता ही जा रहा है। और ऐसी कंडीशन में क्या हो गया, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग, तो वो क्या होगा, इरेशनल। तो पाई हमारा क्या है, irrational number. ओके, ध्यान रखना है, पाई हमारा क्या है, irrational number. रूट फाइव क्या है, irrational number. रूट एट क्या है, irrational number. तो ये हमें मालूम होना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये हुआ आज आपको मैंने जो बताया decimal number, rational number, irrational number और रियल नंबर, कई सारे इन्फॉर्मेशन मैंने आप, आप लोगों को प्रोवाइड कराया है। तो स्टूडेंट्स ये आज का हमारा Number System था। और भी कई सारे नंबर होते हैं, even number, odd number, prime number, जैसे जैसे हमारे कंसेप्ट आएंगे उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बताता जाऊंगा। ठीक है स्टूडेंट्स, आप चाहो तो इसको नोट भी कर सकते हो। आ, फिर इसके बाद हम आगे की चर्चा करते हैं।
तो स्टूडेंट्स आप लोगों ने इसको राइट कर लिया होगा। स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम पर्टिकुलरली एक्सरसाइज चालू करेंगे, उसी के साथ काफ़ी सारे और भी कोई कंसेप्ट होगा तो हम क्लियर करते हुए लेके चलेंगे। तो स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मैक्सिमम स्टूडेंट्स तक, अधिक से अधिक बच्चों तक इसको जोड़ने की कोशिश करिएगा। हाँ, यदि कोई प्रॉब्लम या लगे आप लोगों को कोई कंसेप्ट समझ में नहीं आए तो आप लोग वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट लिख सकते हो, इसके थ्रू हम आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you student, thank you for watching this video and attend this session.